आइए देखते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड क्यों हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड किसने किया था। सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तेरह अप्रैल 1919 ईस्वी को हुआ था। जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल 1919 की है, जब एक प्रतिबंधित मैदान में हो रहे जनसभा के एकत्रित निहत्थी भीड़ पर बगैर किसी चेतावनी के जनरल डायर के आदेश पर ब्रिटिश सैनिकों के अंधाधुंध गोली चला दी थी। यह जनसभा जलियांवाला बाग में हो रही थी, इसलिए इसे जलियांवाला बाग हत्याकांड भी बोला जाता है। इस जनसभा की मुखबरी हंसराज नामक भारतीय ने किया था और उसके सहयोग से इस हत्याकांड की साजिश रची गई थी। तेरह अप्रैल को यहाँ एकत्रित यह भीड़ दो राष्ट्रीय नेताओं सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी का विरोध कर रही थी। अचानक ब्रिटिश सैन्य अधिकारी जनरल डायर ने अपनी सेना को निहत्थी भीड़ पर तितिर बितिर होने का मौका दिए बगैर गोली चलाने के लिए आदेश दे दिए और 10 मिनट तक या तब तक गोलियां चलती रही जब तक वे खत्म नहीं हो गई। इन 10 मिनटों में 1000 लोग मारे गए और लगभग 2000 लोग घायल हुए। गोलियों के निशान अभी भी जलियांवाला बाग में देखे जा सकते हैं, जिसे कि अब राष्ट्रीय स्मारक घोषित कर दिया गया है। नेक्स्ट, यह नरसंहार पूर्व नियोजित था और जनरल डायर ने गर्व के साथ घोषित किया कि उसने ऐसा सबक सिखाने के लिए किया था और अगर वे लोग लोकसभा जारी रखते तो उन सबको वह मार डालता। उसे अपने किए पर कोई शर्मिंदगी नहीं थी। जब वह इंग्लैंड गया तो कुछ अंग्रेजों ने उसका स्वागत करने के लिए चंदा इकट्ठा किया, जबकि कुछ अन्य डायर के इस जघन्य कृत्य से आश्चर्यचकित थे और उन्होंने जांच की मांग की। एक ब्रिटिश अखबार ने इसे आधुनिक इतिहास का सबसे ज़्यादा खून खराबे वाला नरसंहार कहा था। पहली बार अंग्रेज कब और क्यों भारत आए थे? 21 वर्ष बाद 13 मार्च 1940 ईस्वी को एक क्रांतिकारी भारतीय उधम सिंह ने माइकल ओ डायर की गोली मारकर हत्या कर दी, क्योंकि जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना के समय वही पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर था। नरसंहार ने भारतीय लोगों में गुस्सा भर दिया, जिसे दबाने के लिए सरकार को पुनः बर्बरता का सहारा लेना पड़ा। पंजाब के लोगों पर अत्याचार किए गए, उन्हें खुले पिंजरों में रखा गया और उन पर कोड़े बरसाए गए।
अखबारों पर प्रतिबंध लगा दिए गए और उनके संपादकों को या तो जेल में डाल दिया गया या फिर उन्हें निर्वासित कर दिया गया। एक आतंक का साम्राज्य जैसा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के दौरान पैदा हुआ था, चारों तरफ फैला हुआ था। रविन्द्रनाथ टैगोर ने अंग्रेजों द्वारा उन्हें प्रदान की गई नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी। ये नरसंहार भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ। नेक्स्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड में कितने लोग मारे गए? जलियांवाला बाग हत्याकांड के दौरान हुई मौतों की संख्या पर कोई आधिकारिक डेटा नहीं था, लेकिन अमृतसर के डिप्टी कमिश्नर कार्यालय में चार सौ चौरासी शहीदों की सूची है, जबकि जलियांवाला बाग में कुल तीन सौ अट्ठासी शहीदों की सूची है। ब्रिटिश राज के अभिलेख इस घटना में 200 लोगों के घायल होने और तीन सौ उनासी लोगों के शहीद होने की बात स्वीकार करते हैं, जिनमें से तीन सौ सैंतीस पुरुष और इकतालीस नाबालिग लड़के और एक छः सप्ताह का बच्चा था। अनाधिकारिक आंकड़ों के अनुसार एक हज़ार से अधिक लोग मारे गए और दो हज़ार से अधिक लोग घायल हुए। दिसंबर 1919 में अमृतसर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। इसमें किसानों सहित बड़ी संख्या में लोगों ने भाग लिया। यह स्पष्ट है कि इस संहार ने आग में घी की काम किया और लोगों में दमन के विरोध और स्वतंत्रता के प्रति इच्छा शक्ति को और प्रबल कर दिया। Thank you friends.